हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, किसी भी प्रकार की आपने पढ़ाई क्यों ना कर रखी हो, आप लोगों का जो टारगेट होता है वो जॉब लेना होता है। किसी भी जॉब को प्राप्त करने के लिए एग्जाम देना जरूरी है और एग्जाम आप किसके बेस पर देंगे? सिलेबस, अच्छी बुक्स और study material के आधार पर देंगे। आज हम बात करते हैं राजनीतिक विज्ञान, जिसे इंग्लिश में पॉलिटिकल साइंस बोलते हो। एक ऐसा सब्जेक्ट जो हर किसी की मनपसंद होता है, हर किसी का, जितने लोगों को हम जानते हैं। आमतौर पर जब आप रेगुलर पढ़ाई करते हैं कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज में, कॉलेज कैंपस में, यूनिवर्सिटी कैंपस में, तो आप लोग कोई भी सब्जेक्ट ले लेते हैं। लेकिन उसके बाद जब खासकर लड़कियां जब हाउसवाइफ के अंदर रूप में आ जाती हैं या फिर कोरस्पॉन्डेंस से पढ़ाई करने के लिए चलती हैं, तो उन लोगों की सबसे मनपसंद सब्जेक्ट जो होता है वो पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जैसे सब्जेक्ट होते हैं। और ये आप लोगों के लिए यहाँ पर जबरदस्त मौका है कि आज हम जानेंगे पॉलिटिकल साइंस से अगर आपने मास्टर कर लिया है या पॉलिटिकल साइंस से आप ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं, या आपका बच्चा या आपका भाई या आपका दोस्त इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में पॉलिटिकल साइंस लेकर चला है, तो उसके लिए क्या संभावनाएं हैं। लेकिन यहाँ हम मास्टर डिग्री के बेस पर बात करेंगे, बट अगर आप इस रास्ते पे आ रहे हैं तो आगे जाकर आपको इसकी जरूरत जरूर पड़ेगी। पॉलिटिकल साइंस से मास्टर डिग्री के अंदर आपका कैरियर को हम आज जांचने की कोशिश करेंगे। अलग-अलग सेक्टर में अलग-अलग लोगों के लिए चीजें बताई गई हैं। आप ये मत सोचिए कि ये तो मुझे नहीं करना है। सात आठ पॉइंट बताए गए हैं, इसमें से एक दो पॉइंट आपके लिए जबरदस्त होने वाला है, तो लास्ट तक प्लीज वीडियो को जरूर देखें। इससे पहले मैं बता दूं कि study material all over India में बाई कोरियर हमारा जाता है हर प्रकार के एग्जाम के लिए, चाहे वो यूजीसी नेट हो, KVS हो, DSSSB हो या फिर एसएससी, बैंकिंग, यूपीएससी जैसे एग्जाम हो। ये देख सकते हैं पॉलिटिकल साइंस के जितने भी नोट्स होते हैं ये बच्चों को डेली बाई कोरियर हमारे जाते हैं। इसी के साथ साथ आइए शुरू करते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस नंबर पर कॉल या मैसेज करके मटेरियल भी ऑर्डर कर सकते हैं। और अगर आपके पास सारी चीजें उपलब्ध हैं तो आप अपना नाम, सिटी, एग्जाम और एग्जाम के साथ साथ आप अपना सब्जेक्ट, दूसरा सिटी नहीं सब्जेक्ट लिख करके हमें इस नंबर पर व्हाट्सअप कर दीजिए। आपके नंबर को सेव कर लिया जाएगा। जो भी जरूरी इंफॉर्मेशन होगी, कौन सा एग्जाम आया, कौन सा पेपर होना है, क्या सिलेबस होगा, क्या एग्जाम पैटर्न होगा, किसकी क्या अपडेट है, ये आपको डेली मिलती रहेंगी। आइए शुरू करते हैं। पॉलिटिकल साइंस के बच्चों के लिए सबसे पहला नंबर बिल्कुल टॉप पर इंडिया में अगर रखें तो सबसे ऊपर आता है सिविल सर्विस। सिविल सर्विस में आपके लिए चाहे यूपीएससी हो चाहे स्टेट पीसीएस हो, यानी आईएएस जैसे एग्जाम हो या स्टेटों के अंदर पीसीएस जैसे एग्जाम हो, ये आपके लिए पॉलिटिकल साइंस में सबसे पहला पायदान आता है, क्योंकि इसके अंदर जाकर के आप लोग सिविल सर्विस में मेंस के अंदर ऑप्शनल के रूप में इसको ले सकते हैं। स्टेट लेवल पर भी बहुत सारे स्टेटों में पीसीएस में अभी ऑप्शनल बचा हुआ है और मेंस में तो आपके पास होता ही है, वहां आपके पास चांसेस हैं। प्रीलिम्स में और जीएस में, मेंस में भी जीएस के अंदर एक बहुत बड़ा पोर्शन POLITICAL SCIENCE के पॉलिटी के क्वेश्चंस का आता है, वहां आपके लिए इसके बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। तो अगर आप यूपीएससी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग POLITICAL SCIENCE को अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में लेकर चल सकते हैं। सबसे पहला मौका आपके लिए ये आपके करियर में हो सकता है। इसके बाद अगर बात करें आप लोग सेकंड नंबर पे, सेकंड नंबर पे आपके सामने आता है POLITICAL SCIENCE से मास्टर करने के बाद अच्छे नंबरों से जो भी क्राइटेरिया होता है, अगर आपने मास्टर किया है POLITICAL SCIENCE के अंदर तो आपके पास दूसरा ऑप्शन, सिविल सर्विस के बाद दूसरा ऑप्शन, अगर आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं तो आपके लिए टीचिंग लाइन में सबसे बड़ा जो ऑप्शन आपके पास है वो यूजीसी नेट है, जिसे आप लोग अब एनटीए कहते हैं। यूजीसी नेट एनटीए, जिसके आधार पर आप नेट देंगे या आप जेआरएफ देंगे, आप एमफिल करेंगे, आप पीएचडी करेंगे, ये आपके लिए कॉलेज लेवल के ऊपर, यूनिवर्सिटी कैडर के ऊपर टीचिंग करने का जो आपका सपना होता है उसको साकार आपका यहाँ करेगा। तो अगर आप POLITICAL SCIENCE के बच्चे हैं तो आप यूजीसी नेट यानी एनटीए के लिए जा सकते हैं। आप अपने आप को किसी कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मुझे पढ़ाई करनी है तो आप एमफिल कर सकते हैं, उसके बाद पीएचडी कर सकते हैं। मैंने POLITICAL SCIENCE में ही पीएचडी किया है नेट जेआरएफ के साथ। तो जितने बच्चे हमारे फॉलोअर्स हैं, जितने बच्चे हमारे पास कोचिंग में ऑनलाइन है, ऑफलाइन है या मटेरियल वाले हैं, वो हमें बच्चे से जानते हैं हमारे मटेरियल, हमारी क्लासेस की क्या वैल्यू होती है, ये आप लोग हमारे चैनल पे भी देख लेते हो। तो दूसरा चांस आपका यूजीसी नेट और एनटीए का है। अगर आप इसकी तैयारी करना चाहते हैं तो भी हम आपके साथ हैं। एक डेढ़ साल के अंदर अच्छी मेहनत करके आराम से आप लोग इस एग्जाम को निकाल सकते हैं और अच्छे से कॉलेज के अंदर जिंदगी भर आप लोग पढ़ाने की नौकरी, टीचर प्रोफेसर की नौकरी कर सकते हैं। दूसरा चांस आपके लिए ये रहेगा। आप अपने एग्जाम, अपने सिटी नाम हमें लिखकर जरूर व्हाट्सएप करें, ताकि जो जिस बच्चा जिस एग्जाम की तैयारी कर रहा है हम उसी तरीके से उसको चीजें सेंड करते रहें। तीसरे नंबर पर आपके पास जो ऑप्शन आता है POLITICAL SCIENCE वालों के लिए, वो DSSSB का है। अगर आप यूजीसी नेट नहीं कर रहे हैं या नहीं आपका इंटरेस्ट है या आप नहीं कर सकते हैं, तो सेकंड नंबर पर, थर्ड नंबर पर आपका चांस है पीजीटी टीचर का DSSSB के अंदर। DSSSB में पीजीटी टीचर, ये POLITICAL SCIENCE वालों के लिए गोल्डन चांस है। गोल्डन चांस क्यों? क्योंकि पूरे भारत के हर बच्चे का सपना होता है कि वो दिल्ली में आए, दिल्ली में रहे, दिल्ली में पढ़ाए, दिल्ली की जिंदगी देखे और दिल्ली के माहौल को समझे। तो अगर आप DSSSB के अंदर तैयारी करना चाहते हैं तो POLITICAL SCIENCE वालों के लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। This is your best option. इसमें आप लोगों को बिल्कुल नहीं चूकना चाहिए। ये मैं आप लोगों को बिल्कुल जेन्युइन सलाह देता हूं। अगर आप इसको मान लेते हैं तो फिर आगे सारे के सारे समस्याएं आपकी सोल्व होती हुई चलेंगी। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं इस सब्जेक्ट से मास्टर कर लिया, उस सब्जेक्ट से मास्टर कर लिया, ये मेरी गलती हो गई, मुझे नहीं करना चाहिए था। ऐसा कुछ नहीं होता है, सब्जेक्टों की वैल्यू बराबर होती है। आप में कितना टैलेंट है, आपने तैयारी कैसे की है, आपका टारगेट क्या है, आप कितने सीरियस हैं अपने सब्जेक्ट को लेकर और आपको अपने सब्जेक्ट की नॉलेज कितनी है, ये चीजें मैटर करती हैं। तो इसलिए आपका तीसरा जो ऑप्शन है वो DSSSB में पीजीटी टीचर के रूप में POLITICAL SCIENCE के जूनियर लेक्चरर का हो सकता है। उसके बाद अगर बात करें आप लोग चौथे नंबर पर स्टेट वाइज वैकेंसी, हर राज्य के अंदर बारहवीं तक के स्कूल होते हैं और इलेवेंथ को, ट्वेल्थ को, आगे के आधार पर नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ को जूनियर लेक्चरर जो पीजीटी टीचर जब पढ़ाते हैं तो हर स्टेट में, हरियाणा के अंदर स्क्रीनिंग के रूप में आप लोगों को पीजीटी लेक्चरर लिए जाते हैं, उसमें सब्जेक्ट होता है आपका POLITICAL SCIENCE। यूपी की बात करें, मध्य प्रदेश की बात करें, राजस्थान में रीट की बात करें, तो हर जगह वर्ग के आधार पर जैसे आप वन टू थ्री वर्ग देखते हैं तो पीजीटी टीचर के रूप में हर जगह पोस्ट होती हैं। जिस भी राज्य के आप रहने वाले हैं, आप अपने राज्य में देखिए हर बार वैकेंसियां आती हैं, वहां पर आप अपने सब्जेक्ट को हमेशा टॉप पर पाएंगे। तो POLITICAL SCIENCE वालों के लिए हर स्टेट के अंदर राज्य स्तर पर पीजीटी लेक्चरर की जो वैकेंसी है वो आपकी एवरी स्टेट में होती है। तो ये आपका चौथा ऑप्शन है। आप अपने राज्य में फाइट कर सकते हैं, आप अपने आसपास के राज्य में फाइट कर सकते हैं, जितना जो भी मौका होगा वो आपको वहां मिलेगा। ये था आपका चौथे नंबर पर। पांचवें नंबर पर अगर बात करें तो KVS की बात करेंगे। हर सब्जेक्ट, हर बच्चा ये चाहता है कि भारत के अंदर जो सबसे बड़ा India's biggest school organisation waiting for you, India का सबसे बड़ा स्कूल शिक्षा का चैन सिस्टम आप सबका वेट करता है। तो हालांकि पिछली बार POLITICAL SCIENCE की पोस्ट नहीं थी, लेकिन ये ऑप्शन भी आप लोगों के लिए खुले होते हैं। और उसके बाद है आपका एनवीएस, नवोदय विद्यालय संगठन, जिसको आप लोग नवोदय विद्यालय संगठन कह सकते हैं, एनवीएस कह सकते हैं। यहाँ भी पीजीटी के लिए आपके लिए ऑप्शन पर्याप्त हैं। पर नवोदय विद्यालय संगठन भी आप लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। और सातवें नंबर पर आता है आपका प्राइवेट सेक्टर। अगर आप POLITICAL SCIENCE से हैं तो राजनेता तो बन ही सकते हैं, लेकिन उसके साथ-साथ अगर आप प्राइवेट सेक्टर के अंदर अपने सब्जेक्ट को संघर्ष करके आजमाना चाहते हैं तो आप कोई भी प्राइवेट स्कूल, बड़े लेवल का, अच्छे लेवल का प्राइवेट स्कूल ज्वाइन कर सकते हैं। और उसके साथ-साथ आप कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ा सकते हैं। बड़े लेवल पर ऐसे ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट हमारे पास होते हैं जो आमतौर पर आप लोग अगर वहां ज्वाइन कर जाते हैं और अपनी मेहनत करते हैं तो आप लोगों को कभी सरकारी नौकरी की कमी नहीं खलेगी। सरकारी नौकरी में पीजीटी टीचर को जो सैलरी मिलती है उससे दो से तीन गुना आपको यहाँ पर्याप्त मिलती है या प्रोवाइड करवाई जाती है। तो ये भी आपके लिए।
ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इसके लिए चाहे यूपीएससी में पढ़ाने वाले टीचर हों, चाहे वो एसएससी जैसे एग्जाम में एनडीए, सीडीएस, एफकैट, ओटीए या फिर दूसरे एग्जाम में पढ़ाने वाले टीचर हों, पॉलिटी वाला टीचर पॉलिटी ही पढ़ाएगा जीएस में, तो उसके लिए आपके पास यहाँ बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। तो ये आपके लिए सातवां ऑप्शन था। घर बैठ कर कर भी अगर कोई अच्छा टीचर है जिसको लगता है कि मैं बहुत अच्छा पढ़ा सकता हूं, तो हम लोग भी उसको एक चांस Study Portal की तरफ से दे सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप रियल में political science पढ़ाना जानते हैं या आपका इंटरेस्ट है पढ़ाने का, तो आप लोग भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। अपने एक वीडियो बनाइए, डेमो भेजिए और देखते हैं अगर आपका डेमो सही रहेगा तो हम लोग भी एक दो, दो तीन टीचर्स को कम से कम मौका यहाँ पर दे सकते हैं। political science वालों के लिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। तो इसके लिए यहाँ पर इतना ही पर्याप्त था। तो आप अपना नाम, अपना सब्जेक्ट, सिटी और उसके साथ साथ आप लोग अपने कहाँ क्या क्या कौन सा सब्जेक्ट आपका है, ये चीजें लिख करके, ये जो लास्ट में जो सिटी है यहाँ पर आप अपना सब्जेक्ट कर दीजिए, ये टाइप ठीक नहीं हुआ था। तो यहाँ पर आप लोगों को चारों चीजें इस नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और जितनी भी जरूरी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको मिलती रहेगी। अगर DSSSB का एग्जाम आप दे रहे हैं, KVS का दे रहे हैं, एनवीएस का देना है, कोई भी एग्जाम देना है, तो study material आप जब चाहे ऑर्डर कर सकते हैं इस नंबर पर कॉल करके। पूरे भारत में जिस दिन आप ऑर्डर करेंगे उसी दिन कोरियर होकर आपको स्लिप मिल जाएगा। आप अपने ऑर्डर को कभी भी ट्रैक कर सकते हो। दो से तीन दिन में आप लोगों को आपके घर पर मिल जाता है। ये आप लोग हमेशा हमारे स्टेटस वगैरह के ऊपर देखते भी हैं। तो आज के लिए इतना ही था। आगे फिर नई वीडियो के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए।